Welcome है आप सबका आपकी अपनी YouTube channel entire educationist पर। सो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पोस्ट्स आउट हुए हैं institute of banking personnel selection की तरफ से। ऑल ओवर इंडिया के लिए पोस्ट्स आउट हुए हैं। डिफरेंट स्टेट्स में पोस्ट्स को डिस्ट्रीब्यूट किया गया है और डिफरेंट कैटेगरीज के लिए अलग अलग पोस्ट्स रखे गए हैं। सो क्या है ये पोस्ट्स, क्या सिलेक्शन प्रोसेस है इन पोस्ट्स का, एज लिमिट क्या है, एप्लीकेशन फी कितना है, कब से आप अप्लाई कर सकते हैं, क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, ये सारा कुछ हम इस वीडियो में डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे। सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आइए देखते हैं पहले इंपॉर्टेंट डेट्स, फिर हम पोस्ट्स की बात करते हैं, किस स्टेट के लिए कितने पोस्ट्स रखे गए हैं और कब से आप अप्लाई कर सकते हैं। ये सारे पोस्ट्स बैंक पोस्ट्स है, यानी मैं आपको जॉब करने को मिलेगी अगर आप इन पोस्ट्स के लिए एलिजिबल होते हैं। सो इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करते हैं, कब से आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। Online registration including edit modification of applications by candidates, इसका डेट स्टार्ट होता है 2 अगस्त 2022 से लेकर 22 अगस्त 2022 तक, यानी आज आप इसके लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और ऑनलाइन फी कब से पे कर सकते हैं, इसी डेट से 2 अगस्त 2022 से 22 अगस्त 2022 तक। अपना एप्लीकेशन सबमिट करने के बाद अगर आपको किसी जगह लगता है मुझे कोई कॉलम एडिट करना है, कोई कॉलम चेंज करना है, तो वो ऑप्शन भी इसमें आपको मिलेगा और उसका लास्ट डेट भी 22 अगस्त 2022 तक रहेगा। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो आपको तीन एक तरह के एग्जाम्स देने होंगे, प्रिलिमिनरी, मेंस एंड उसके बाद इंटरव्यू। उसके बाद आपका सिलेक्शन किया जाएगा जिस पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया होगा। इस तरह आप यहाँ पे डेट्स चेक कर सकते हैं, ये सारा कुछ यहाँ मेंशन किया गया है, कब आपका प्रिलिमिनरी एग्जाम होगा, कब आपको ट्रेनिंग के लिए बुलाया जाएगा, कब मेंस एग्जाम होगा और कब इंटरव्यू के लिए आपको जाना है। ये सारा कुछ आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं या बाद में जब मैं WhatsApp Groups में इस नोटिफिकेशन को शेयर करूंगा वहां पे भी आप इसको चेक कर सकते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो आपके पास मिनिमम ग्रेजुएशन होनी चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं, अगर आप इन पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं, a candidate must be either a citizen of India और ए सब्जेक्ट ऑफ नेपाल और सब्जेक्ट ऑफ भूटान। इस तरह आप यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट चीजें चेक कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बाद में आप इसको पढ़ भी सकते हैं। एज लिमिट की बात करें, मिनिमम 20 साल की उम्र होनी चाहिए और मैक्सिमम 30 इयर्स। और कुछ रिलैक्सेशन दी गई है डिफरेंट कैटेगरीज को जो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। अब हम डायरेक्ट पोस्ट्स देख लेते हैं, किस बैंक में कितने पोस्ट्स निकले हैं और किस कैटेगरी के लिए कितने पोस्ट्स रखे गए हैं।
टोटल पोस्ट्स की बात करें 11 बैंक्स में ये पोस्ट्स आउट हुए हैं, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। बैंक ऑफ इंडिया ने एससी के लिए 80 पोस्ट्स, एसटी के लिए 40, ओबीसी के लिए 144, ईडब्ल्यूएस के लिए 53, जनरल के लिए 218। इस तरह बैंक ऑफ इंडिया ने 535 पोस्ट्स आउट किए हैं। इस तरह आप बैंक ऑफ महाराष्ट्र का देख सकते हैं, एससी के लिए 75, एसटी के लिए 37, ओबीसी के लिए 135, ईडब्ल्यूएस के लिए 50, जनरल के लिए 203। इस तरह बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने 500 पोस्ट्स आउट किए हैं। इस तरह ये टोटल पोस्ट्स कुल मिला के बनते हैं 6932, जो डिफरेंट स्टेट्स में डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं और डिफरेंट कैटेगरीज के लिए रखे गए हैं, जो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जो आप बाद में खुद भी चेक कर सकते हैं। अब एग्जामिनेशन सेंटर की बात करते हैं, डिफरेंट स्टेट्स का कहां कहां पे एग्जामिनेशन सेंटर रहेगा ये यहाँ पे मेंशन किया गया है। अंडमान एंड निकोबार का प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन सेंटर होगा पोर्ट ब्लेयर और मेन एग्जामिनेशन सेंटर होगा यही पोर्ट ब्लेयर। इस तरह आप एक एक स्टेट का चेक कर सकते हैं। जम्मू एंड कश्मीर का जम्मू, सांबा एंड श्रीनगर में प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन सेंटर रहेगा और मेंस एग्जामिनेशन सेंटर रहेगा जम्मू और श्रीनगर में। इस तरह आप हर एक स्टेट का यहाँ पे चेक कर सकते हैं किस स्टेट का एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ रहेगा। और यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस दी गई है कि आपको कैसे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं जब आप इन पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे। Photograph must be a recent passport style colour picture, यानी जो आप फोटो अपलोड करोगे वो रिसेंट होना चाहिए और कलर प्रिंटेड होना चाहिए। Make sure that the picture is in colour. इस तरह आप यहाँ पे एक एक कर से सारे गाइडलाइंस पढ़ सकते हैं अप्लाई करने से पहले, ताकि जब आप अप्लाई करें आपको कोई भी दिक्कत ना हो। ये नोटिफिकेशन आप जरूर डिटेल में पढ़े क्योंकि काफी लंबी नोटिफिकेशन है। इस नोटिफिकेशन में सिलेबस भी मेंशन किया गया है, प्रिलिमिनरी के लिए क्या सिलेबस होगा, मेंस के लिए क्या सिलेबस होगा। अगर आप इन पोस्ट्स के लिए अप्लाई करते हैं, सिलेक्शन ना भी होगी फिर भी आपको काफी कुछ सीखने को मिलेगा, काफी प्रैक्टिस होगी इन एग्जाम्स को देके। सो आई होप वीडियो आपके लिए यूजफुल साबित हो। नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होगी। Till then take care.